Hi guys, uh, numerical problem है 13.3. Find the equivalent resistance of the circuit. Uh, figure है 13.3. Total current drawn from the uh, source and the current through the each resistor. So basically guys आपसे यहाँ पर तीन चीज़ें पूछी जा रही हैं। पहले पार्ट में पूछ रहा है कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, दैट मीन्स के इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लेट से कि हम कंबाइंड रेजिस्टेंस कर लेते हैं आर सी, ठीक है। सो, और पार्ट बी में आपसे पूछा जा रहा है बेसिकली कि current drawn from the source, तो लेट से इसको आई मान लेते हैं। और पार्ट सी में आपसे पूछा जा रहा है I one, I two, I three, यानी करंट थ्रू ईच रेजिस्टर्स, ठीक है गाइस। तो अब हम इसको सॉल्व करने के लिए बेसिकली हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसकी कॉम्बिनेशन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो दो रेजिस्टर यहाँ पर कंबाइन है, सॉरी पैरेलल है, तो पहले हम पैरेलल कॉम्बिनेशन को सॉल्व करते हैं और फिर हम इन इनको सीरीज कॉम्बिनेशन में सॉल्व करते हैं। तो हमारा आइडिया ये है कि हम पहले इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे और फिर हम इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम यहाँ लिख देते हैं आर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ऑफ वन, ठीक है, लेट से ई कर देते हैं हम इसको, यहाँ पर भी ई कर देते हैं। Equivalent resistance of one is between R one and R two, ठीक है गाइस। सो आर वन और आर टू को यहाँ पर सॉल्व करते हैं हम। तो गाइस बेसिकली मैंने यहाँ पर सॉल्व किया इसको क्योंकि दोनों पैरेलल में है, आर वन, आर वन और आर टू दोनों पैरेलल में है, तो इनकी जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो कुछ इस तरह से हो जाएगी, one upon R equivalent one plus one upon R one plus one upon R two, ठीक है गाइस। सो यहाँ पर मैंने इसको सॉल्व कर लिया बिकॉज दोनों का अमाउंट जो है वो सेम है, सिक्स और सिक्स है, तो ये टू अपॉन सिक्स हो गया, वन अपॉन थ्री, और जब रेसिप्रोकल करेंगे आप तो आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा थ्री ओम्स, ठीक है गाइस। ठीक इसी तरह से अब हम देखेंगे कि अब ये जो दोनों रेजिस्टर है बेसिकली, ठीक है, आर इक्वलेंट वन और थर्ड रेजिस्टर आर थ्री, दोनों सीरीज में है, तो अब हम सीरीज में कैसे निकालेंगे इनकी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम निकालेंगे आर ई जो कि रिक्वायर्ड है, ठीक है, पार्ट ए में। सो वो हो जाएगा R E one plus R three, तो ये हो जाएगा थ्री ओम्स प्लस थ्री ओम्स, ठीक है गाइस। तो ये हो जाएगा six ohm totals, six ohms R equivalent resistance हमने निकाल ली इसकी, ठीक है। सो अब मान लीजिए कि अगर आ, ये जो है बेसिकली कुछ सर्किट इस तरह से है, यानी आर इक्विवेलेंट ये यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ से करंट जो है वो पास हो रहा है और यहाँ जो है वो बैटरी बेसिकली बैटरी के अक्रॉस आर इक्विवेलेंट जो रेजिस्टर है वो लगा हुआ है। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बेसिकली यहाँ पर कितनी है, इससे हम करंट निकाल लेंगे, I is equals to V upon R, ठीक है गाइस। सो यहाँ पर वी आर ई कर दिया मैंने, सो यहाँ पर बेसिकली जो पोटेंशियल है आपको गिवन वो सिक्स वोल्ट है, सिक्स डिवाइडेड बाय सिक्स तो ये वन के बराबर हो गया। सो ये पार्ट बी मैंने सॉल्व कर लिया कि वन एम्पेयर के बराबर आ गया करंट। ठीक है गाइस, अब हम पार्ट सी को सॉल्व करते हैं। तो नाउ गाइस अब हम चेक करते हैं कि बेसिकली हमारे पास जो कॉम्बिनेशन था, अब हम रिवर्स ऑर्डर में जा रहे हैं। तो पहले हमारे पास ये कॉम्बिनेशन था, ठीक है। सो आर ई वन और आर थ्री, ठीक है। सो अब हम इसको कोई मान लेते हैं पी और क्यू, और इसको मान लेते हैं हम आर, ठीक है। सो पी क्यू और आर, आर ना करें एस कर देते हैं, ठीक है, एस कर देते हैं, पी क्यू और एस। तो बेसिकली जो पोटेंशियल है वो पी क्यू के अलोंग जितना ड्रॉप हुआ होगा वही पी क्यू एस के अलोंग ड्रॉप हुआ होगा। क्यों? क्योंकि बेसिकली जो सर्किट के अंदर जो पोटेंशियल है बेसिकली वो सम होता है टू पोटेंशियल ड्रॉप, ठीक है, अक्रॉस ईच रेजिस्टर्स। तो बेसिकली यहाँ पर जो पोटेंशियल है वो हमें गिवन दिया जा रहा है सिक्स ओम्स, ठीक है, और जो आपके पास इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है आ, वो आपके पास दी जा रही है आर इक्वलेंट वन थ्री, और ये भी थ्री है, ठीक है। सो मैं इसको दोबारा से लिख लेता हूँ यहाँ पर, ये भी थ्री ओम्स है और ये भी थ्री ओम्स है, ठीक है। सो बेसिकली गाइज आपको पता है कि करंट जो है बेसिकली अभी हमने जो वन एम्पेयर निकाला है, वन एम्पेयर करंट जो है बेसिकली वो सबके थ्रू पास कर रहा होगा। वन एम्पेयर करंट जो है, क्योंकि दोनों के दोनों जो है वो सीरीज में, तो वो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस वन और थ्री दोनों से पास कर रहा होगा। तो हम यहाँ पर ले लेते हैं कि V is equals to I R, ठीक है। सो अगर हम कह रहे हैं कि पी क्यू के दरमियान हमें पोटेंशियल निकालना है, कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, तो हमें वैल्यू भी आ, जो रजिस्टर है उसकी रखनी पड़ेगी, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस वन की रखनी पड़ेगी। तो करंट बेसिकली सेम है यहाँ पर, तो यहाँ पर हम करते थे वन मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो बेसिकली यहाँ पर थ्री पोटेंशियल आ गया पी क्यू के अक्रॉस। तो पी क्यू के अक्रॉस अगर थ्री पोटेंशियल आया है तो ऑब्वियसली बात है कि क्यू एस के दरमियान भी सेम ही पोटेंशियल आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है वो थ्री है, ठीक है, और करंट जो है वो वन है, तो ये हो गया थ्री वोल्टेज, ठीक है, थ्री वोल्टेज क्यू एस के दरमियान, क्यू एस के दरमियान, ठीक है गाइस। अब क्योंकि हमें इसका जो पोटेंशियल है वो पता है, तो हम आसानी से यहाँ पर जो कर, करंट है बेसिकली वो निकाल सकते हैं, और करंट जो है अक्रॉस आर थ्री जो है वो करंट की वैल्यू वन एम्पेयर ही है, ठीक है, आई थ्री बराबर है आई के एक्चुअली, ठीक है, जो कि बराबर है वन एम्पेयर के, ठीक है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि ये बेसिकली सीरीज के अंदर है वन एम्पेयर, क्योंकि आप कह रहे हैं कि I three is actually in series, R three is in series, ठीक है। अब सिर्फ रह गया आई टू और आई थ्री का मस, आई टू और आई वन का मसला, ठीक है। सो आई टू और आई वन को हम कैसे सॉल्व करेंगे गाइस, इसको देखते हैं। तो गाइस जब आप रिवर्स करके इस तीसरी वाली डायग्राम में जाएंगे तो आप देखेंगे P और Q के दरमियान, ये P है और ये Q है, P और Q के दरमियान बेसिकली करंट जो है वो डिवाइड हो रहा है, ठीक है। एट P करंट जो है वो दो ब्रांचेस में डिवाइड हो रहा है, आर वन और आर टू में डिवाइड हो रहा है, ठीक है। सो हम यहाँ कह सकते हैं कि करंट एक्चुअली डिवाइड, और आपको यहाँ पर जो है पोटेंशियल पता है, ठीक है। सो पोटेंशियल कितना है यहाँ पर, पोटेंशियल P और Q के अक्रॉस जो है वो थ्री वोल्ट है, अभी हमने निकाल चुके हैं, ठीक है, आर टू। सो अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से पोटेंशियल और रेजिस्टर्स की वैल्यू यूज़ करके करंट निकाल लेंगे, ठीक है, ड्रॉप अक्रॉस ईच रेजिस्टर। तो लेट्स से कि हम आई वन की हम बात करते हैं, तो आई वन बराबर हो जाएगा V अपॉन आर वन, ठीक है। सो वी भी कौन सा वाला, पी क्यू वाला, ठीक है, पी क्यू वाला। सो रेजिस्टर की जो यहाँ वैल्यू है वो है थ्री, और जो पी क्यू की वैल्यू है, माय मिस्टेक, जो रेजिस्टर की वैल्यू है वो है सिक्स, यहाँ पर गिवन है, ठीक है। और जो पी क्यू की वैल्यू हमने निकाली है पोटेंशियल अक्रॉस पी क्यू वो है थ्री, तो थ्री वन टाइम्स और ये टू टाइम्स, तो ये हो गया zero point five. Fortunately I two की वैल्यू भी सेम ही है, क्यों? क्योंकि रेजिस्टर सेम है, यहाँ पर आई वन के बराबर है और ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पेयर के बराबर है, ठीक है गाइस। सो आपने यहाँ देखा कि हमने रेजिस्ट, रेजिस्टर्स को यूज़ करते हुए और पोटेंशियल अक्रॉस पी क्यू को निकालते हुए हमने जो करंट है थ्रू ईच वो हमने निकाल लिया, ईच रेजिस्टर्स, ठीक है। So current in I one and I two basically zero point five के बराबर है, दोनों, क्योंकि दोनों के रेजिस्टेंस सेम है, और जो रेजिस्टेंस है बेसिकली आर थ्री की वो चेंज है, तो और क्योंकि वो सीरीज़ में है तो वो वन एम्पियर ही होगा। That's it guys.